अरब सागर में यमन के पास फिर से एक जहाज पर ड्रोन अटैक हुआ है। इसके बाद जहाज में आग भी लग गई। इस पर सवार तेईस में से 22 क्रू मेंबर भारतीय हैं। एक बांग्लादेशी नागरिक है। भारतीय नौसेना ने मदद के लिए युद्धपोत भेजा है। इंडियन नेवी के मुताबिक हमला 26 जनवरी की रात को हुआ था। पहले खबर थी कि जहाज के पास भारतीय नौसेना का जहाज पहुंच रहा है। अब भारतीय नौसेना ने पुष्टि की है कि अदन की खाड़ी में एमवी मार्लिन लॉन्डा नाम के जहाज पर हुए हमले के बाद आईएनएस विशाखापत्तनम को मदद के लिए भेजा गया है। अटैक के तुरंत बाद जहाज ने मदद के लिए सिग्नल भेजा था। बता दें कि 18 जनवरी को भी एक अन्य जहाज पर अरब सागर में यमन के पास ड्रोन अटैक हुआ था। जेनको पिकार्डी नाम के इस जहाज पर मार्शल आइलैंड का फ्लैग लगा हुआ था। नेवी के मुताबिक हमले के वक्त जहाज अदन की खाड़ी में यमन के अदन पोर्ट से करीब 111 किमी दूर था। जहाज पर 22 क्रू मेंबर सवार थे, जिसमें से 9 भारतीय थे। हमले में किसी को नुकसान नहीं पहुंचा। ड्रोन अटैक की सूचना मिलते ही नेवी ने वॉरशिप आईएनएस विशाखापट्टनम को मदद के लिए रवाना किया था। समुद्र में जहाजों पर हूती विद्रोहियों और समुद्री लुटेरों के हमले का असर भारत पर भी पड़ रहा है। दोनों गुटों ने कई बार भारत आ रहे जहाजों या फिर भारतीय क्रू वाले जहाजों पर हमला किया है।
देना शुरू किया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।